आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question says इस विच अमंदा फॉलाइं पेरोफ एलमें इस जिनकी Maximum and Minimum Electron Affinity Values वो आपको देखने को मिलेगी राइट वो देखो अपने में बात करते हूँ Electron Affinity की राइट So Electron Affinity जोते है यह बेसिकली Tendency होते है एक एलमेंट की Electron Gain करने की Right, right मदा इस जोते है बेसिकली Minimum Energy जो आपकी Release होते है जो आपका कोई Element जो है आपका Electron Gain करता है Enix Valence Gen और आपका Isolated Gases Atom होगा Fine, so जब भी Isolated Gases Atom की Valence Gen में Electron Gain होता है Mad अध़ एलेक्टर आपका बेसिकली Add होता है In short उसमें आपके आपका Energy जो होता है वो Release होता है Fine अब होता कहीं कि देखो अगर आपका जितना जादा साइस चोटा होगा आप जैसी Valence Gen में Electron नाइट करोगे तो Stable हो जाएगा बेस उस पर जो निंक्लेस का Charger होगा उसको अपनी तरफ पुल करेगा जिसकी विज़से वह स्टेबल होगा और अब है मैं आपको बात करते हैं आपको पता है कि Group 17 कि जो Elements होता है उनकी Higher मताब सबसे ज्यादा Maximum Electron Affinity होता है Because उनकी Valence Gen में 7 Electrons होता है वो एक Electron गेंग करना पसंद करते है इसलिए Group 17 के Elements की Maximum होगी और यही पर Group 1 वाले जो होते है उनकी Minimum होती है और आपको बताए कि जब हम from one group to another group move करते है हमारा size जो होता है वो decrease करते है क्योंकि Z effective बढ़ता है nuclear charge बढ़ता है और Group 1 वालो की Minimum होती है सबस्क्राइब देखब कौन ही जो भी मेरन का एपते है इस दो हिए du ंई रहा होती है फेरी नहीं धरती है प्रसिटेंरन्स तो तो इस अए घ्री बढ़े माराँ करते है बदी विआ टा एंचे पॉर ऑपर एम बदी मिनाम है बिखोज ये group 17 से and CCM की minimum होगी ये group 1 का आपका element होता है fine, so इसकी minimum होने वानी option 4 correct होगा, thank you